उधारण उन्निस सिद्ध कीजिये की साइन कोश्टक में नब्य अंश रिन थीटा कोश्टक बन सैक थीटा धन कॉस नब्य अंश रिन थीटा कोश्टक थीटा बराबर दो यह हमें सिद्ध करना है हल बायापक्ष बायापक्ष में हमारे पास है साइन कोश्टक में नब्य अंश रिन थीटा सैक थीटा गुणा सैक थीटा धन कॉस कोश्टक में नब्य अंश रिन थीटा कोश्टक बन गुणा कोश्टक थीटा बराबर हम जानते हैं साइन नब्य अंश रिन थीटा जो है उसका मान कॉस थीटा के बराबर होता है तो इसके स्थान पर हमने कॉस थीटा लिख लिए गुणा सैक थीटा धन उसी तरह से cos 90 थीटा sin थीटा होता है तो हमने यहां लिखा sin थीटा cos 90 थीटा के स्थान पे sin थीटा गुणा कोशिक थीटा बराबर cos थीटा गुणा सैक थीटा को हम लिख सकते है एक बटा cos थीटा क्योंकि सैक थीटा जो है वो cos का उल्टा होता है तो सैक थीटा के स्थान पे एक बटा cos थीटा धन sin थीटा गुणा कोशिक थीटा के स्थान पे हम लिख सकते हैं एक बटा sin थीटा क्योंकि कोशिक थीटा sin का उल्टा होता है यहां पर कॉस थीटा अंश और हर से कट जाएंगा तो कॉस थीटा उपर से एक और नीचे कटेंगा तो हमाई प्राप्त होंगा एक धन इसी तरह से साइन थीटा और अंश का साइन थीटा और हर का साइन थीटा कट जाएंगा क्योंकि बीच में गुड़ा है तो यहां पे हमें प्राप्त होंगा एक और एक और एक का योग हमारे को दो प्राप्त होंगा जो की हमारा दायापक्ष है तो हम यहां पे लिखेंगे क्योंकि दो हमें प्राप्त हो गया है और दो हमारा दायापक्ष है तो यह हो गया हमारा दायापक्ष इस तरह से हमने सिद्ध कर दिया कि साइन नब्यांश्रिंट थीटा सेक थीटा धन कॉस्ट नब्यांश्रिंट थीटा कोशेक थीटा बराबर दो होता है यह इस उदारण का हल है